कि अंदर हमने बहुत ही अत्यासिक विमा क्लेम लिये पिशली बार भी लोग सबाद चूरू के अंदर 19-20 रभी के अंदर करीब करीब 12-1300 कोड़ पर अकलेम आया था वहां कहत्यासिक योजना रही है और किसानों को एका बहुत फैदा मिला है और रभी कि खरीब 2020 के अंदर सदार शहर तसील को हाइस्ट क्लेम चूरू जिले के लिया रहा है और 300 क्लेम नौर बादरा और रावतसर के लिया रहा है लगबग 700 क्लेम 20-21 रभी का मिलने की पूरे मिलेगा 100% उसमें राजिस्तान सरकार ने अभी तक चूरू जिले के लिए SBI Insurance का अपने इसे की प्रिम्यम राशित जमान नहीं करी है मैंने एग्रिगर्चर कमिश्टर से परसों बात करी है उसे मैंने निविदें किया है कि आप राशित जल्द जमा कराओ ताकि 12 सरकार अपनी राशित जमा कराती है ताकि कि किसानों क्लेम मिल सके जो बीमा को लेकर राजनती करन हुआ है जिन लोगों ने चंदा जीवियों ने चंदा ही वसूर ने अकाम किया मैं हमेशा उंके खिलाफ सक्त रहूं इस बात को लेकर किसान की मदद करनी है अवश्य करें सब लोग आगया बढ़कर करें पर किसानों से चंदा ना लिया जा है आपको समदित अधिकारी से मीलिए परदान पंचाय समिती सदार शेय के अंदर में अधिकारी गन बैठते हैं और आपको अपना डोकुमेंट लेकर जाई आपको बताएंगे भरमित ना हो चंदा मत दीजिए चंदा देना है तो स्कूल में बच्चा की शिक्षा के लिए दीजिए या खेल मदान बच्चों खेलने के लिए इस बीमा के लिए चंदा देने जूटनी है चंदे करूप में आपने में आशिरवाद दे रहा है हम वर्पूर को शिश करके आपको पुरा आपको सही उसका क्लेम दिनाने काम करेंगे जो समस्या किसी की भी आई वी है च समय क्या जाता हूं चूरू लोग सवाद्शेतर की हर तैसीर के अंदर एक कमपनी का दिकारी है आपकी समय सुनने में और बाहरत सरकार नरेंदर मोदी जी की किसानों के लिए महत्यपून योजना जिसे मातर डाई परसंट का क्लेम प्रीमियम गराशी के किसान बढ़ता है और डेर परसंट बढ़ता रही के अंदर बागी सब बाहरत सरकार 50 परसंट और राज्य सरकार 50 परसंट प्रीमियम बढ़ती है